हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ आलू और फूल गोभी की भुंजा की रेसिपी। इस रेसिपी को हम बहुत आसान तरीके से बनाएँगे, वो भी एकदम कम तेल में। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। अगर आप लोग मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर हम आलू और गोभी को अच्छी तरह से कट करके धो लिए हैं। अब हम चलते हैं भुंजिया बनाएँगे। भुंजिया बनाने के लिए यहाँ पर हम कढ़ाई में सरसों तेल डाल के गर्म कर लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे साबुत जीरा और जीरा को हम चटकने देंगे। और देखिए हमारा जीरा चटक गया है। अब हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च को हम बीच से कट कर दिए थे। और देखिए इन सबको हम डाल दिए हैं। अब हम प्याज और लहसुन और हरी मिर्च को हल्का ब्राउन होने तक भुनेंगे। देखिए हमारा प्याज, लहसुन और हरी मिर्च अच्छी तरह से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे जो आलू गोभी कट करके रखे थे, इन सबको हम डाल देंगे। अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे और गैस को हम मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। देखिए हम अच्छी तरह से मिला दिए हैं। अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे। और देखिए हम मिला दिए हैं। अब हम चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ढक कर के रख देंगे और बीच बीच में चेक करते रहेंगे ताकि हमारा भुंजिया जले नहीं। देखिए चार मिनट हो गया है। अब हम ढक्कन को हटा देते हैं। और देखिए ये अच्छी तरह से भुन गया है। इसका हल्का कच्चापन भी चला गया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाला। मसाला में लिए हैं हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला। आपके पास चाट मसाला नहीं होगा तो सब्ज़ी मसाला डाल सकते हैं। अब हम इन सबको डाल देंगे और हम अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम हल्का पानी डालेंगे ताकि हमारा मसाला भुंजिया में अच्छी तरह से मिल जाए और हम अच्छी तरह से मिला देंगे। और देखिए हम अच्छी तरह से मिला दिए हैं। अब हम इसको 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ढक करके रख देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। देखिए 10 मिनट हो गया है। अब हम ढक्कन को हटा देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और हम अच्छी तरह से मिला देंगे। और देखिए हमारा आलू गोभी भुंजिया एकदम बन करके तैयार हो गया है। अब हम सर्व करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलिएगा। इससे हमें पता चले कि आप सबको हमारा वीडियो कितना पसंद आता है। अब हम अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।